नमस्कार, Next nine news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बृजभूषण शरण सिंह को लेकर पहलवानों का आंदोलन लगातार जारी है, फिर भी आखिरकार क्यों पॉक्सो एक्ट हटने के बाद बृजभूषण शरण सिंह खुद को बेकसूर मानने लगा? क्या वाकई में सिर्फ पॉक्सो एक्ट के तहत ही बृजभूषण शरण सिंह गुनहगार साबित हो सकता था? क्योंकि जब से बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर से पॉक्सो एक्ट हटा है वो लगातार बयानबाजी करता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि अब आखिरकार बृजभूषण शरण सिंह को लेकर जो दावे किए जा रहे हैं क्या वो सच हैं? क्या वाकई बृजभूषण शरण सिंह अब इस मामले में बच निकलने वाला है? हालांकि आपको बता दें कि sakshi malik, पहलवान sakshi malik और उनके पति कई मुद्दों पर खुलकर अपनी राय रख चुके हैं। उन्होंने साफ तौर पर बता दिया है कि वो बाईस जून तक का इंतजार कर रहे हैं। जो Chargesheet एस I T की तरफ से दाखिल की गई है उसमें किन सबूतों को शामिल किया गया, ये उनके वकील के बताने के बाद ही वो इस आंदोलन को लेकर के फैसला लेंगे। लेकिन बृजभूषण शरण सिंह जिस तरह से बयानबाजी करता हुआ दिखाई दे रहा है उसे देखकर तो यही लग रहा है कि पॉक्सो एक्ट हटने के बाद मानो बृजभूषण शरण सिंह को संजीवनी मिल गई और अब कोई भी बृजभूषण शरण सिंह का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। आखिरकार क्यों, आप खुद सुन लीजिए।
आज वो आ रहा है, Chargesheet होने वाली है, आप कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में?
देखा आपने किस तरह से बृजभूषण शरण सिंह के ये वो कुछ बयान हैं जो इस बात की ओर इशारा कर रही हैं कि नाबालिग पहलवान के बयान बदलने के बाद कहीं ना कहीं बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जो जांच है वो थम चुकी है, Chargesheet दाखिल हो चुकी है, लेकिन फिर भी बृजभूषण शरण सिंह के ये बयान इस बात की ओर इशारा कर रही है कि पहलवानों का आंदोलन अब खत्म होने वाला है और बृजभूषण शरण सिंह इस मामले में बाइज्जत बरी होने वाला है। हालांकि दावा कुछ नहीं किया जा सकता है, यहां पर बाईस जून का इंतजार अभी भी किया जा रहा है। बाईस जून को कोर्ट Chargesheet पर फैसला सुना सकता है, या यूं कहें कि Chargesheet को सूचीबद्ध करने का तो आदेश नहीं दिया जाएगा। अब ऐसे में sakshi malik और उनके पति सत्यव्रत काद्यान का क्या कुछ कहना है Chargesheet को लेकर, आप भी जरा सुनिए।
गया है और बाकी क्लियर जब होगा, जब हमारे जो लीगल टीम ने है एप्लीकेशन डाली है, एक दो दिन में उनके हाथ में Chargesheet आ जाएगी, then वो क्लियर बता पाएंगे कि क्या क्या चार्जेस लगे हैं और आगे क्या क्या प्रोसेस होगा।
पॉस्को की जो धारा है वो हटाई गई है, इस पे क्या कुछ बोलेंगे आप?
देखो, ये पुलिस ने हटाई है, लेकिन जैसा हमने सुना है सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये है कि सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करता है कि वो कौन से वाले बयानों को मानेगा, पहले वाले या जो भी बाद में हुआ है। और रही बात उसकी, वो तो काफ़ी दिन से हम बता ही रहे हैं कि उसका जो फादर है उनकी पूरी फैमिली के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। उन्होंने एक इंटरव्यू में बोला भी है कि मैं डिप्रेशन में हूँ, दबाव में हूँ। तो इससे तो क्लियर यही समझा जाता है कि उन्हें दबाव या दबाव के कारण मतलब वो टूट चुके हैं।
डब्ल्यू एफ ए के चुनाव घोषित हो चुके हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि BrijBhushan की कोई भी जो फैमिली से उसमें पार्ट नहीं लेगा, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
देखो, ये तो हमारी पहली मतलब हमारी मांग थी कि फेडरेशन में उसके घर का कोई भी आदमी ना हो, दूर दूर तक का रिलेशन का ना हो, क्योंकि हम चाहते हैं कि नई फेडरेशन का निर्माण हो जिसमें खिलाड़ी भी हो सकते हैं और जो फेडरेशन को अच्छा भी चला सकते हैं, कोई और अच्छे इंसान भी हो सकते हैं। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगी।
बस आखिरी सवाल कि अब आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? क्या आप जो जंतर मंतर आएंगे या धरना दोबारा शुरू होगा?
क्लियर कर दूं कि एक बार Chargesheet हमें दिख जाए और दूसरा एक दो प्रोमिसेस जो गवर्नमेंट ने किए थे वो बाकी हैं। एफ I R जो उल्टी लेने का उन्होंने बोला था और और दो तीन बातें थी, तो वो एक बार सब क्लियर हो जाएगा, उसके बाद ही हम डिसाइड कर पाएंगे कि हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या।
और हमारी लड़ाई सरकार से वैसे भी नहीं हो सकती, क्योंकि जो मैंने अभी आपको पीछे बताया कि जो है BrijBhushan भी जो है वो रूलिंग पार्टी से ही सांसद है, और जो जिन्होंने प्रोटेस्ट की परमिश परमिशन ली वो भी जो है बी जे पी के ही लीडर हैं। तो इससे तो ये साफ होता है कि भाई हमारी लड़ाई सरकार के साथ नहीं थी।
और हमारे ऊपर दूसरा आरोप ये भी था कि हम इतने टाइम तक चुप क्यों थे, तो इसके कई कारण हैं। सबसे पहले तो एकता की बहुत कमी थी, एक साथ कभी हम हो ही नहीं पाए। और इसका दूसरा कारण तो आप समझ ही सकते हैं कि माइनर जो लड़की जिसने एक सौ इकसठ के बयान दिए, फिर एक सौ चौंसठ के, उसके कई दिन बाद जो है उसने अपने बयान बदले, क्योंकि उसके परिवार को डराया गया, धमकाया गया, तो सिंगल सिंगल आवाज़ उठा भी कैसे सकते थे। कुश्ती में आने वाले सभी खिलाड़ी बहुत ही गरीब परिवार से होते हैं। उन
हमने क्या महसूस किया है, क्या सीखा है, ये तो अभी हम आपको वर्ड्स में नहीं बता सकते, लेकिन हमने कई ऐसे इंसान भी देखे हैं हमारे साथ और कई ऐसे संगठन देखे हैं जो निस्वार्थ भाव से जिन्होंने हमारा समर्थन किया है। हम उनका दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे। संयुक्त किसान मोर्चा ने जो है पूरे जी जान से धरातल पे भी जो है हमारा जो समर्थन किया है। भाई चंद्रशेखर रावण का भी मैं दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा, क्योंकि ये तंत्र जात पात में हमको बांट के बांटना चाहता था, लेकिन उस भाई ने हमारी दिल से सपोर्ट की है, तो चंद्रशेखर भाई का भी दिल से धन्यवाद। सत्यपाल मलिक जी का भी मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने हमारे को प्रेरित किया कि कैसे बेबाकी से अपनी बात जो है रखी जाती है। साथ ही सभी महिला संगठनों का भी मैं जो है दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने जितनी ताकत उनमें थी हमारा सपोर्ट किया है। साथ ही छात्रों का भी, हर एक उस इंसान का जो निस्वार्थ भाव से हमारे पास हमारे समर्थन के लिए आए हैं, उनका हम दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे।
और हम चाहेंगे कि आगे भी मुसीबत के समय में आप हमारा ऐसे ही साथ दें।
इसके लिए मैं धन्यवाद करना चाहूँगा बीजेपी लीडर जो हैं बबीता जी और तीर्थ राणा जी का कि उन्होंने जो है पहलवानों को एकजुट करने का काम किया। साथ ही उन्होंने इस आवाज़ को उठाने के लिए उन्हें मोटिवेट भी किया। उसके बाद इन्होंने ही सरकार के साथ जो है मीडिएटर बन के जो पहलवानों को एक कमेटी का नाम दे के जो है आश्वासन दिलवाया सरकार से, यही उसके बीच में जो है मीडिएटर थे। हालांकि वो बस एक आश्वासन ही निकला, क्योंकि उसके बाद जो है उस कमेटी का कोई रिजल्ट नहीं निकला और रेसलिंग फेडरेशन ने अपना काम वापस से वैसे ही सुचारू रूप से जारी रखा, जिसकी वजह से फिर हमें तीन महीने के बाद वेट करके जब हमें न्याय नहीं मिला तो हमें दोबारा जो है वो जंतर मंतर पर आना पड़ा। हम अपने माध्यम से सभी देशवासियों को ये संदेश भी दे, देना चाहते हैं कि कभी भी किसी के साथ भी अगर कोई अन्याय होता है तो हमें जो है हमेशा ही एकजुट होने की जो ज़रूरत रहती है और होना चाहिए हमें एकजुट, क्योंकि हमने इतने इस दौर में यही महसूस किया कि कहीं ना कहीं ये तंत्र हमारी जो हमारी एकता की कमी है, जो हम बटे हुए हैं, उसका ही ये फ़ायदा उठाता है। किसी के साथ भी अन्याय हो तो आप प्लीज़ एक साथ आइए। अन्याय के खिलाफ निस्वार्थ और सच्चे मन से अगर हम कभी भी एकजुट होके अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं तो आत्मा को बहुत संतुष्टि मिलती है। धन्यवाद।
अब लगातार सवाल ये उठ रहा है कि जिस तरह से बृजभूषण शरण सिंह के बयान सामने आ रहे हैं और जिस तरह से अब कहीं ना कहीं पहलवानों का आंदोलन भी धीरे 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 कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्या वाकई जो लगातार एक बात कही जा रही थी कि पांच जून को हुई केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ पहलवानों की मुलाकात में मैनेज करने का जो दावा किया जा रहा था, क्या वाकई में मुलाकात के बाद प्रदर्शन को, बृजभूषण पर लगे यौन शोषण के आरोपों को और गिरफ्तारी की मांग को मैनेज कर लिया गया है? क्या वाकई अब धीरे धीरे इस आंदोलन को खत्म करने की कोशिश की जा रही है और क्या इसमें पहलवानों की रजामंदी भी शामिल है? दरअसल आपको बता दें कि केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से हुई पहलवानों की मुलाकात के बाद अब इस आंदोलन से विनेश फोगाट कहीं ना कहीं गायब नजर आ रही हैं। हालांकि उन्होंने साफ तौर पर अपने ट्वीट्स के माध्यम से ये बताने की कोशिश की कि मुलाकात के समर्थन में वो नहीं थी और इसीलिए वो मुलाकात में शामिल नहीं हुई। हालांकि बृजभूषण शरण सिंह को लेकर के विनेश फोगाट समय समय पर बयान देती हुई नजर आ रही है और उनकी एक ही मांग है कि बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी हो।
एम एस पी के मुद्दे पर किसानों का जो बयान सामने आ रहा था, जो वो अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं, उस पर भी सीधे सीधे विनेश फोगाट ने बृजभूषण पर और केंद्र सरकार पर निशाना साधा। अब ऐसे में इंतजार बाईस जून का है कि आखिरकार बृजभूषण शरण सिंह को लेकर के कोर्ट का क्या फैसला आता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी ऐसी ही तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहें Next nine news.